अतिशयोक्ति होगा। चौदह में तो बीजेपी एक सीट जीता था, एक सीट, आठ सीट जीता, एक बड़ा ग्रोथ हुई उन्नीस तक, चौदह से उन्नीस तक।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री जी की व्यक्तित्व, उनकी नीति को उड़ीसा ने पसंद किया।
हम्म।
बीजेपी अस्सी के बाद उड़ीसा में बनी, उसके पहले जनसंघ भी था, हाँ छोटी ताकत था, लेकिन बीजेपी के एक क्वांटम ग्रोथ हुई, सब्सटेंशियल जंप हुई चौदह के बाद।
हम्म। हम्म।
उसमें मूल कारण है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की विश्वसनीयता, प्रधानमंत्री जी की क्रेडिबिलिटी, उनके ऊपर उड़िया लोगों का भरोसा, उसके साथ हमारी जो ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी रही उसमें जुड़ी। लेकिन आज हम इसके कारण हमने चौदह में जब देश ने पूरा भरोसा किया, उस समय में भरोसा नहीं कर पाया। हम तीन नंबर की पार्टी थे चौदह में भी, उन्नीस आते आते हम लोग प्रभावशाली दो नंबर की पार्टी बन गए।
हम्म। हम्म।
हमारी वोट की फासला एक नंबर पार्टी और तीन नंबर पार्टी में पच्चीस परसेंट की होती। बाकी चुनाव मैंने भी सुना हूँ, चुनाव वो थोड़ा अर्ली कराना चाहते हैं, लेकिन देखते हैं क्या होगा। इलेक्शन कमीशन नहीं चाहते, इलेक्शन कमीशन तो हम तो यूनिफाइड चुनाव हो, एक समय में देश की सारे चुनाव हो जाए इकट्ठा, उसकी तो हिमायतकार भारतीय जनता पार्टी करती है।
हम्म। हम्म।
इसलिए हमारा विश्वास है। और उड़ीसा जैसे राज्य में आ, कम अंतराल में दो दो बार चुनाव करना उड़ीसा के नागरिकों के हित में नहीं है।
हम्म। हम्म।
आफ्टर ऑल पैसा खर्चा तो होगा, देश राज्य की खर्चा होगा, टैक्स पेयर की पैसा खर्चा होगा।
हम्म।
तीन महीने के बाद वो तो चुनाव क्यों अलग क्यों कराएगा, नहीं करने चाहिए।
हम्म।
देखेंगे क्या होता है। नहीं नहीं ऐसा नहीं है।
हम्म।
आप देखो जगन्नाथ जी को दुनिया जानती है और जगन्नाथ जी भोजन प्रिय है, सब दुनिया जानता है।
हम्म। हम्म।
तो हमारे महाप्रसाद तो जगत प्रसिद्ध है।
हम्म।
जगन्नाथ जी का प्रसाद जिसमें से जो उसी वही है उड़िया व्यंजन।
हम्म।
हम चावल खाते हैं, दाल, हमारी दाल सब्जी हमारा एक मिला हुआ व्यंजन है।
हम्म।
कुछ डालमा, भात और डालमा, ये हमारी लोगों की अति प्रिय खाना है।
हम्म।
मीठा को लेकर झगड़ा हो ही नहीं सकता, मीठा तो मीठा चाहिए।
हाँ।
तो वही तो सब देखो, मनुष्य कभी-कभी अपने आइडेंटिटी को लेके कभी-कभी थोड़ा ज़्यादा आग्रही हो जाता है। मैं जोर से नहीं बोलता हूँ, उसके अर्थ ये नहीं कि मैं मेरे परिचय के बारे में कॉन्शियस नहीं हूँ। मैं आपको दो तीन घटना बताता हूँ।
हम्म।
आप जानते हैं भारत में भाषा आधारित राज्य, भाषा आधारित राज्य ये कहाँ का कल्पना है?
हम्म।
बीसवीं सदी के प्रारंभ से, माने उन्नीस सौ दो तीन से ये आंदोलन उड़ीसा में शुरू हुआ कि हमारी भाषा को एक अलग प्रशासनिक इकाई भाषा भाषी इलाका को बनाया जाए। उन्नीस सौ छत्तीस में, 1936 में अंग्रेज पीरियड में भी उड़ीसा पहला भारत की भाषा आधारित लिंग्विस्टिक बेस्ड स्टेट है, जिसको सरदार पटेल जी ने बाद में फिफ्टीज़ में नेशनल पॉलिसी बनाया।
हम्म।
उड़ीसा पहला नंबर है। उड़ीसा में अभी महात्मा गांधी जी की दो आंदोलन देश को नई जागृति दिया, स्वदेशी आंदोलन और लवण सत्याग्रह।
हम्म।
ये महात्मा गांधी जी जिस विचार को, गांधी जी ने क्या क्या आखिर इस प्रकार के अनेकों विचारों को लेकर आर्टिकुलेट किए, वो विचार तो उड़ीसा से आया था।
या हम्म।
देखिए गठबंधन कहाँ हुआ, ये तो रिएक्शन ही हुआ ना। मोदी जी को गाली देना अगर गठबंधन की philosophy हो तो काम नहीं करने वाला है।
नहीं, गाली सिर्फ नहीं है ना, हटाने के लिए बना।
तो हटाना ही तो, हटाना का आधार क्या है? कोई प्रोग्राम है क्या? कोई अल्टरनेटिव आइडिया है क्या? इन सभी के हाथों में उन राज्यों में दायित्व लंबे समय तक था। कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में इस देश में लंबे समय तक शासन व्यवस्था चली, पीढ़ी दर पीढ़ी चली। इस देश की हालत क्या करके उन्होंने छोड़ के गया था। तो इसीलिए लोग, लोग इन, इनके मन में एक अहंकार है, हम बड़े परिवार के, बड़े खानदान की है और कोई आ ही सकता है कैसे, इसलिए हटाओ उसको। क्यों? क्यों हम ही है ना, हमारी, हम सामंतशाही है, हम फ्यूडल है, हमारी समझ ज़्यादा है। ये तो अंग्रेजों ने ही कहा था।